नमस्कार दोस्तों, इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। हम हमेशा नई दिलचस्प कहानियां लेकर आते हैं। अब सुनिए आगे की कहानी, मजदूर की कहानी। मजदूर बोला, हे सुंदरी, मैं तुम्हारी आज्ञानुसार ही अपना हाल कहूंगा और यह बताऊंगा कि मैं यहां क्यों आया। आज सवेरे मैं अपना टोकरा लिए काम की तलाश में बाजार में खड़ा था, तभी तुम्हारी बहन ने मुझे बुलाया। मुझे लेकर पहले वह शराब बेचने वाले के यहां गई, फिर कुंजड़े की दुकान पर उसने ढेर सी तरकारियां खरीदी और फल वाले के यहां से बहुत से फल लिए। गोश्त वाले के यहां से उसने तरह तरह का मांस खरीदा और अन्य दुकानों से भी बहुत कुछ लिया। फिर सारा सामान मेरे सर पर लदवाकर आपके घर में लाई। आपने कृपा करके मुझे अब तक ठहरने दिया और खान पान दिया, जिसके लिए मैं आपका आजीवन आभारी रहूंगा। यही मेरी राम कहानी है। मजदूर की बातें सुनकर जुबैदा ने कहा, तेरी बातें ठीक मालूम होती हैं। अब तू तुरंत यहां से चला जा और खबरदार आगे कभी मेरे सामने ना आना। मजदूर हालांकि बड़ी मुसीबत से छूटा था, लेकिन उसकी चपलता न गई। उसने कहा कि यदि इजाजत दें तो मैं इन शेष लोगों की कहानियां भी सुन लूं, फिर घर चला जाऊंगा। जुबैदा ने इजाजत दे दी और कहा, दालान के एक कोने में खड़े होकर चुपचाप सुन ले, कुछ बोलना चालना नहीं। मजदूर ने ऐसा ही किया। फिर जुबैदा ने फकीरों को आत्मकथाएं सुनाने का इशारा किया। कहानी। पहले फकीर ने अदब से घुटनों के बल खड़े होकर कहा, सुंदरी, अब ध्यान लगाकर सुनो कि मेरी आंख किस प्रकार गई और मैं क्यों फकीर बना। मैं एक बड़े बादशाह का बेटा था। बादशाह का भाई यानी मेरा चचा भी एक नजदीकी राज्य का मालिक था। मेरे चचा का एक बेटा मेरी उम्र का था और दूसरी संतान एक बेटी थी। मैं अपने पिता के आदेशानुसार हर साल अपने चचा के यहां जाया करता था और महीने दो महीने वहां रहा करता था। कई बार इस प्रकार आने जाने से मेरी अपने चचेरे भाई से दोस्ती और मोहब्बत बहुत बढ़ गई। एक दिन मैंने देखा कि मेरा चचेरा भाई असाधारण रूप से खुश है। उसने सदा से अधिक मेरा सत्कार किया, लजीज खाना कराया और तरह तरह के खेल तमाशों से मेरा बहलाव किया। फिर मुझसे कहने लगा, पिछली बार तुम्हारे जाने के बाद मैंने बड़ी जल्दी और बहुत ही सुंदर ढंग से एक महल बनवाया है। अब रात हो गई है, मैं सोना चाहता हूं, फिर तुम्हें नया महल दिखाऊंगा। लेकिन शर्त यह है कि तुम कसम खाओ कि यह राज किसी से नहीं कहोगे। मैंने ऐसा करने से सौंगध खाई। वह उठकर गया और कुछ ही देर में एक सुंदरी औरत को साथ लेकर आ गया। न उसने बताया कि यह औरत कौन है, न मैंने उसके बारे में पूछा। हम तीनों बैठकर इधर उधर की बातें करने लगे और पात्रों में भर भर कर शराब पीने लगे। कुछ देर बाद मेरे चचेरे भाई ने कहा कि चलो यहां से चलें। उसने मुझसे कहा कि तुम इस औरत को लेकर कब्रिस्तान जाओ और कब्रिस्तान में जहां कहीं भी गुंबद वाली नई कब्र देखो तो समझ लो कि यह उसी महल का दाखिल होने का रास्ता है।
तुम दोनों गुंबद के अंदर जाकर मेरी राह देखना। मैं उसी औरत के हाथ में हाथ देकर बाहर निकला और कब्रिस्तान की ओर चल दिया। चांदनी रात थी, इसलिए हम लोगों को गुंबद वाली नई कब्र ढूँढने में कोई कठिनाई नहीं हुई। हम गुंबद के अंदर गए तो देखा कि शहजादा अकेला ही एक छूने की टोकरी, पानी की गागर और जरूरी औजार लिए खड़ा है। हमारे पहुँचने पर उसने फावड़े से जमीन खोदी। मिट्टी के नीचे पत्थरों की सिलें थीं, जिन्हें निकालकर उसने एक ओर रखा। पत्थरों के नीचे एक दरवाजा दिखाई दिया। दरवाजे का किवाड़ ऊपर उठाया तो नीचे जाने के लिए एक लकड़ी की सीढ़ी दिखाई दी। मेरे चचेरे भाई ने अब उस औरत से कहा कि इसी रास्ते पर चलकर वह दरवाजा मिलेगा जिसका मैंने तुमसे जिक्र किया था। वह औरत यह सुनकर सीढ़ी से नीचे उतर गई। शहजादा भी उसके पीछे चला गया। जाने के पहले मुझसे बोला कि तुमने हम लोगों के लिए जो परिश्रम किया है उसके लिए मैं तुम्हारा एहसानमंद हूं, लेकिन अब मैं तुमसे विदा लेता हूं। हां, भगवान के लिए इस बात को गुप्त रखना। मैंने बहुत पूछा कि तुम कहां जा रहे और यह सब क्या हो रहा है, लेकिन उसने कुछ न बताया। केवल इतना कहा कि दरवाजे पर मिट्टी डालकर भूमि समतल कर देना और जिस रास्ते से आए हो उसी से वापस चले जाना। बेबस्ता मैं दरवाजे पर मिट्टी डालकर अपने चचा के महल को वापस हुआ। मुझे नशा उतरने के बाद खुमार की दशा थी और मेरे सिर में पीड़ा हो रही थी, इसलिए मैं अपने कमरे में जाकर सो रहा। सुबह उठने पर रात के वृत्तांत का स्मरण करके मैं बड़ा चिंतित था और यह भी सोचता था कि मैंने रात को जो देखा वह स्वप्न था या सत्य था। मैंने एक सेवक से कहा कि तू जाकर देख कि मेरे भाई ने उठकर कपड़े बदले हैं या सो ही रहा है। उसने लौटकर बताया कि वे तो रात को अपने शयन कक्ष में थे ही नहीं और किसी को यह भी नहीं मालूम है कि वे कहाँ गए हैं, इसलिए उनके सेवक और संबंधी सबको बड़ी चिंता है और किसी की समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करें। मुझे भी इस बात पर बड़ी चिंता हुई और मैं फिर कब्रिस्तान को गया। मैंने सारा दिन गुंबद वाली कब्र के खोजने में लगाया, लेकिन वह कब्र नहीं मिली। इसी प्रकार चार दिन तक मैं कब्रिस्तान जाकर अपने भाई की तलाश करता रहा, लेकिन उसका या उसके मकान का कुछ पता न चला। सुंदरियों, यहां यह बता देना भी जरूरी है कि उन दिनों मेरा चचा यानी वहां का बादशाह कई दिन से राजधानी में नहीं था, क्योंकि वह शिकार पर गया था। उसकी वापसी में भी देर थी, इसलिए मैं अत्यंत व्याकुल हुआ। मेरी इच्छा हुई कि अपने पिता के राज्य में वापस जाऊं। मैंने वजीर से कहा कि अब की बार मैं साधारण समय से अधिक यहां पर रहा और मेरे पिता को मेरी चिंता होगी, इसलिए मैं जा रहा हूं। आप बादशाह के आने पर उनसे यही कह दें। वजीर स्वयं बड़ी चिंता में था, क्योंकि शहजादे की कोई खोज खबर नहीं मिल रही थी। मैं स्वयं उसे कुछ न बता सकता था, क्योंकि शहजादे ने मुझे कुछ न कहने की कसम दिला रखी थी। जब मैं अपने पिता की राजधानी में आया तो महल के चारों ओर सेना की बड़ी जमात देखी। सैनिकों ने मुझे देखते ही बंदी बना लिया। मैंने बिगड़कर पूछा कि यह क्या करते हो, तो एक सरदार ने कहा, शहजादे, यह सेना तुम्हारी नहीं, तुम्हारे दुश्मन की है। तुम्हारे पिता के मरने के बाद वजीर ने तुम्हारे राज्य पर अधिकार कर लिया है।
उसने तुम्हें गिरफ्तार करने की आज्ञा दी है और कहा है कि तुम जहां भी मिलो तुम्हें पकड़ लिया जाए। अब तुम हमारे तकदीर से स्वयं ही हमारे पास आ गए। यह कहकर वह सरदार मुझे बेरहम वजीर के पास ले गया, जो अब राज सिंहासन पर बैठा हुआ था। मुझे कितना दुख और कितनी ग्लानि हुई होगी, यह आसानी से समझा जा सकता है। वह दुरात्मा आरंभ ही से मेरा दुश्मन था। इसका कारण यह था कि बचपन में मुझे गुलेल चलाने का बड़ा शौक था। एक दिन मैं महल की छत पर गुलेल ले खड़ा था कि एक चिड़िया सामने से उड़ती हुई निकली। मैंने गुलेल से उस पर पत्थर मारा। संयोगवश वह पत्थर का टुकड़ा उसी वजीर की आंख पर लगा, क्योंकि वह भी अपने निकटवर्ती इमारत की छत पर टहल रहा था। उसकी आंख फूट गई। मुझे मालूम हुआ तो मैं स्वयं ही उसके पास गया और अनजाने में हुए अपराध के लिए उससे माफ मांगी। वह कुछ बोला नहीं, लेकिन उसने मुझे कभी माफ नहीं किया और बराबर इस ताक में रहता था कि कब अवसर पाए और मुझसे बदला ले। इसलिए जब मुझे असहाय और अशक्त देखा तो पुरानी बात याद करके क्रोध में भरकर सिंहासन से उतरा और झपट कर मेरे पास आया और मेरी दाहिनी आंख में उंगली घुसेड़ दी। उसने इतने ही पर बस नहीं की, उसने मुझे एक पिंजरे में बंद कर दिया और जल्लाद को आज्ञा दी कि इसे शहर के बाहर ले जाकर इसका वध कर दे और इसके शरीर के टुकड़े करके पशु पक्षियों को खिला दे। जल्लाद घोड़े पर बैठकर शहर के बाहर आया और दूसरे घोड़े पर वह पिंजरा रखकर ले गया जिसमें मैं बंद था। उसकी सहायता को अन्य सेवक भी थे। जंगल में जाकर मेरे हाथ पांव बांधकर मुझे मारने के लिए तलवार निकाली। मैं अत्यंत दीनता से रोने और प्राण भिक्षा मांगने लगा और जल्लाद को याद दिलाया कि उसने बरसों मेरे पिता का नमक खाया है। आखिर में जल्लाद को मुझ पर दया आ गई। उसने मुझे छोड़ दिया और कहा, तुम तुरंत ही यह देश छोड़कर चले जाओ, इधर की तरफ भूल कर भी मुंह न करना। अगर तुम यहां आए तो तुम तो मारे ही जाओगे, मुझे भी प्राणदंड मिलेगा। मैंने जल्लाद का बड़ा एहसान माना और भगवान को लाख लाख धन्यवाद दिया कि भले ही आंख गई, लेकिन जान तो बच गई। काना होना मुर्दा होने से तो अच्छा है। मेरी भूख प्यास और आंख की तकलीफ से बुरी हालत थी। मैं चलने फिरने के लायक न था। दिन में जंगल की झाड़ियों में छुपा रहा, रात को धीरे धीरे छुपता छुपाता अनजाने रास्तों पर धीरे धीरे चलता हुआ कई दिनों में अपने चाचा की राजधानी में पहुंचा। जब मैंने चाचा को अपने दुर्भाग्य का पूरा हाल बताया तो वह जैसे पछाड़े खाने लगा और बोला, मुझसे अधिक अभागा कौन होगा? मैं अपने पुत्र के लापता होने से क्या कम दुखी था कि मुझे अपने भाई के, जिसे मैं प्राणों से भी अधिक चाहता था, प्राणांत की सूचना मिली। अब मैं अपने पुत्र को कहां खोजूं? और वह बहुत देर तक अपने पुत्र को याद करके घंटों रोता रहा। उसके निरंतर रोदन से मेरे धैर्य का बांध टूट गया। मुझ में इतनी क्षमता न रही कि मैं अपने चचेरे भाई को दिए हुए वचन को निभाए रखता। इसलिए मैंने वह सारा वृत्तांत अपने चाचा को कह सुनाया जो मैंने उस रात को देखा था। चाचा को यह सुनकर ढांढस हुआ और उसने कहा, बेटे तुम ठीक कहते हो। मुझे भी मालूम हुआ था कि उसने यहां से समीप ही एक गुंबददार कब्र यानी मजार बनवाया है।
वह वहीं हो सकता है। लेकिन उसने यह राज किसी को नहीं बताया। रात को वेश बदलकर मैं और चचा महल के बाग के दरवाजे से निकलकर कब्रिस्तान में पहुंचे। मुझे यह देखकर हैरत हुआ कि हम लोगों को थोड़ी ही देर में कब्र मिल गई। शायद अकेले आने पर मैं ठीक स्थान पर नहीं पहुंच सका था। मैंने कब्र को फौरन पहचान लिया। हम लोग गुंबद के अंदर गए। वह लोहे का दरवाजा जिसके नीचे सीढ़ी गई थी, बड़ी कठिनाई से खुला, क्योंकि शहजादे ने उसे अंदर से चूना आदि लगाकर मजबूती से बंद कर दिया था। दरवाजा खुलने पर पहले चाचा नीचे उतरा, फिर मैं गया। कुछ दूर जाकर देखा कि डयोढ़ी में बदबूदार धुआं भरा है। आगे बढ़े तो देखा कि सुंदर बैठने का स्थान है और वहां कई दीपक काफी प्रकाश दे रहे थे। बीच में एक हौज बना हुआ था जिसके चारों ओर खाने पीने की चीजें रखी थीं, लेकिन वह स्थान बिल्कुल निर्जन था। फिर हमने देखा कि एक और चबूतरा सा बना है और उसके बाद एक कक्ष है जिसके दरवाजा पर पर्दा पड़ा है। चचा सीढ़ी से चबूतरे पर चढ़ गए और पर्दा उठाकर अंदर गए। मैं भी पीछे पीछे चला गया। हम लोगों ने देखा कि शहजादा उसी औरत के साथ जिसे पहले मैंने देखा था एक पलंग पर लेटा है, लेकिन उस पर भगवान का ऐसा कोप हुआ था कि दोनों कोयले की तरह काले हो गए थे। ऐसा मालूम होता था जैसे किसी ने उन्हें जीवित ही धधकती आग में डाल दिया है और उनके राख हो जाने के पहले उन्हें निकालकर पलंग पर लिटा दिया है। मेरे तो यह देखकर रोंगटे खड़े हो गए, लेकिन मेरा चचा यह देखकर बिल्कुल विचलित नहीं हुआ। उसके चेहरे पर न दुख का कोई चिन्ह था न हैरत का। हां, उसका क्रोध बढ़ता जा रहा था। उसने शहजादे के मुंह पर थूक दिया और कहा, अभागे, तूने यहां तो दुख पाया ही है, परलोक में इससे अधिक पाएगा। इस पर भी उसका क्रोध शांत न हुआ तो उसने पांव से जूती निकालकर कई बार शहजादे के मुंह पर मारी। मैंने क्रोध में आकर कहा, एक तो मुझे वैसे ही भाई के मरने का दुख है, फिर आप मरने पर उसका अपमान कर रहे हैं। ऐसा क्या अपराध उसने किया है जिससे आपकी क्रोधाग्नि इतनी भड़की है? बादशाह बोला, बेटे, तुम नहीं जानते कि क्या किस्सा है। यह आदमी इससे कहीं अधिक भर्त्सना और दंड का भागी है। यह शहजादा बचपन ही से अपनी सगी बहन पर आसक्त था। जब दोनों छोटे थे तो मैंने बच्चा समझकर उनकी बातों पर कुछ ध्यान नहीं दिया, लेकिन जब दोनों बड़े हो गए तब भी दोनों में घनिष्ठता रही, बल्कि बढ़ गई। अब मैंने उनके संबंध को रोकना चाहा। मैंने कड़े पहरे बिठाए कि भाई बहन एक दूसरे के सामने न आए। शहजादा अकेला ही कुरास्तागामी होता तो बात आगे न बढ़ती, लेकिन यह अभागी लड़की उससे भी अधिक नीच निकली। यह अपने भाई से मिलने के लिए तड़पती रहती थी। हालांकि मेरी सख्ती के कारण खुलकर एक दूसरे के सामने न आते थे, लेकिन उनके हृदयों में एक दूसरे के हर आकर्षण कम नहीं होता था। इसलिए बहन से सलाह करके शहजादे ने अपने लिए खास तौर से यह गुप्त आवास बनवाया ताकि अवसर मिलते ही दोनों विहार करें। जब मैं शिकार पर गया तो शहजादे को अवसर मिला और वह किसी तरह अपनी बहन को महल से निकालकर यहां ले आया ताकि उसके साथ हमेशा यहां रहे।
इसीलिए उसने बहुत अधिक मात्रा में खाद्य सामग्री भी यहां ला रखी। कुछ दिनों यह लोग एक दूसरे के साथ आनंद से रहे होंगे। फिर उन पर ईश्वरीय प्रकोप हुआ और दोनों ने अपने पाप का समुचित फल पाया। यह कहकर बादशाह का क्रोध दुख में बदल गया और वह अपने बेटे बेटी की मृत्यु पर विलाप करके रोने लगा। मैं भी उसके साथ रोने लगा। हम लोग बहुत देर तक रोते रहे। फिर उसने मुझे अपने सीने से लगाकर कहा, अच्छा हुआ कि ये पापी मर गए। अब तुम ही मेरे पुत्र और मेरे उत्तराधिकारी हो। फिर मैं और मेरा चाचा मृतक शहजादे की याद करके रोने लगे। कुछ देर बाद हम लोग सीढ़ी से ऊपर चढ़ आए और दरवाजा बंद करके उस पर मिट्टी डालकर बाहर आ गए। जब हम लोग राजमहल के पास पहुंचे तो हमने देखा कि फौजियों के घोड़ों के दौड़ने से उड़ी हुई धूल से आकाश अटा जा रहा है और युद्ध के बाजों की ध्वनि से कान फटे जा रहे हैं। मालूम हुआ कि मेरे पिता का वही वजीर जिसने मेरा राज्य हड़प लिया था, एक बड़ी सेना लेकर मेरे चाचा के राज्य पर भी चढ़ाया है। मेरे चाचा की सेना उसकी सेना से कम थी। उसकी सेना ने बगैर किसी कठिनाई के राजधानी और महल पर अधिकार कर लिया। मेरे चाचा ने अपने अधिकार की रक्षा का भरसक प्रयत्न किया और युद्ध क्षेत्र में कूद पड़ा। फिर भी वह सफल न हुआ और युद्ध में मारा गया। उसके मरने के बाद भी मैं दुश्मन का सामना करता रहा और कुछ समय तक युद्ध भूमि में डटा रहा, लेकिन जब देखा कि बिल्कुल घिर गया हूं तो निकल भागने की सोची। वजीर की सेना के एक सरदार ने मुझे पहचाना और पुराने बादशाह की नमकहलाली के ख्याल से मुझे बच निकलने का अवसर दे दिया। मैंने युद्ध भूमि से निकलकर पहला काम तो यह किया कि दाढ़ी मूछें और भवें सफाचट करवा दी ताकि दुश्मन मुझे पहचान न सके, और फकीर के कपड़े पहन लिए। फिर बड़े कष्ट उठाता हुआ अनजाने रास्तों से होकर अपने चाचा के राज्य के बाहर निकला। फिर कई नगरों में फकीर बनकर घूमता रहा। घूमता घामता मैं अति प्रतापी, दयावान, दीन वत्सल, न्यायप्रिय खलीफा हारून रशीद की राजधानी में आ पहुंचा। मेरा इरादा था कि मैं उदारमणा खलीफा की सेवा में पहुंचकर अपनी व्यथा कथा सुनाऊं, लेकिन जब इस शहर में पहुंचा तो शाम ढल चुकी थी। मैं इस चिंता में आगे बढ़ा कि कहीं ठिकाना मिले तो रात व्यतीत करने का प्रबंध करूं। कुछ दूर जाने पर मुझे यह दूसरा फकीर मिला। उसने मेरा अभिवादन किया। मैंने उसके अभिवादन का उत्तर देकर कहा कि तुम भी मेरी तरह परदेसी लगते हो। उसने कहा कि हां, मैं भी अभी अभी इस शहर में आया हूं। हम लोग बातें कर ही रहे थे कि यह तीसरा फकीर भी आ गया और हम दोनों का अभिवादन करके पास बैठ गया। उसने भी कहा कि मैं परदेसी हूं और इस शहर में अभी आया हूं। हम लोग चूंकि एक ही वेश में थे और तीनों की एक सी दशा थी, इसलिए हमने तय किया कि भाइयों की तरह मिलकर रहें और जहां जाएं एक साथ ही जाएं। हम लोग इस चिंता में निमग्न हो गए कि रात कहां बिताएं, क्योंकि हम तीनों में कोई भी यहां के किसी निवासी को नहीं जानता था, न कभी पहले यहां आया था। अपने सौ तकदीर से हम लोग घूमते फिरते तुम्हारे दरवाजे पर आ निकले।
तुमने खाना और बहलाव से हमारा चित्त खुश किया, इसके लिए हम सदा के लिए तुम्हारे एहसानमंद रहेंगे। यही मेरा वृत्तांत है जिसे मैंने पूरी तरह बता दिया है। जुबैदा ने कहा कि हमने तुम्हें माफ किया और तुम जा सकते हो, लेकिन फकीर ने कहा कि अगर तुम इजाजत दो तो मैं भी एक और बैठकर अपने दोनों साथियों की राम कहानी सुन लूं और इन तीन व्यापारियों की आप बीती भी सुन लूं। इसके बाद मैं आपके घर से चला जाऊंगा। जुबैदा ने उसे एक और बैठकर दूसरों का वृत्तांत सुनने की इजाजत दे दी। वह मजदूर के पास जा बैठा। इस वीडियो में कहानी यहीं तक। आगे के लिए आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में। ऐसे ही और भी ढेरों मजेदार कहानियां, हैरान कर देने वाले किस्से, अनसुलझी घटनाएं, रहस्य और जानकारियों के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिए और शेयर कीजिए। नोटिफिकेशन के लिए राइट साइड जो नीचे बेल आइकन है इसको दबा दें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।